हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं HP LaserJet P1505n printer के Driver को, वो भी हमारे Windows 7 के PC या फिर laptop में। बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए अपनी वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे हमारा मशीन 32 बिट का है या फिर 64 बिट का। उसे चेक करना बहुत सिंपल है। कंप्यूटर में के ऊपर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में अगर सिस्टम टाइप में अगर 64 बिट लिखा है तो आपका मशीन 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम का मशीन है। अगर सिस्टम टाइप में यहाँ पे 32 बिट लिखा है तो वो मशीन 32 बिट का है। ये मशीन 32 बिट का है, इसे हम क्लोज कर लेंगे। इसके बाद हम डाउनलोड करने वाले हैं Printer के Driver. इसे डाउनलोड करना भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो क्या करेंगे, हम जाएंगे किसी भी web browser में और यहाँ पे टाइप करेंगे download HP LaserJet P1505n printer driver और एंटर की प्रेस करेंगे हमारे कीबोर्ड के ऊपर। तो सबसे पहले लिंक आएगी वो होगी support dot H P dot com की ऑफिशियल वेबसाइट है HP Printer की, इसे हमें ओपन करना है। तो यहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे देखिए हमारा Printer का नाम आ चुका है। इसने हमारी ऑपरेटिंग सिस्टम डिटेक्ट की है, लेकिन ये राइट नहीं है, ये राइट नहीं है। तो क्या करेंगे, चूज अ डिफरेंट ओएस। तो चूज अ डिफरेंट ओएस के ऊपर क्लिक करेंगे, Windows सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे वर्जन में हम जाएंगे Windows 7 में और Windows 7 में हमारा बिट कौन सा है उसके ऊपर उसको सेलेक्ट करेंगे। Windows 7 32 बिट है तो 32 बिट को जाएंगे, Windows 7 64 बिट है तो 64 बिट को जाएंगे। मेरा Windows 7 32 बिट है तो 32 बिट को क्लिक किया, अपडेट किया तो नए ड्राइवर्स हमारे सामने आ चुके हैं। तो इन सारे ड्राइवर्स की लिस्ट में हमें चाहिए बेसिक ड्राइवर्स। ढूंढिए बेसिक ड्राइवर्स कहाँ पे, ज़्यादातर ये Driver प्रोडक्ट इंस्टॉलेशन सॉफ्टवेयर में होते हैं। उसके अगेंस्ट आपको मिलेगा बेसिक ड्राइवर्स, उसको एक्सपांड कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए HP LaserJet, ये जो Printer के नाम है ये सीरीज का Printer है इसलिए ऐसा दिखा रहा है। तो यहाँ पे देखिए इसके फाइल साइज बहुत ही छोटी है और जैसे आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड्स में ये पेज रीडायरेक्ट हो जाएगा और डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो हमारा डाउनलोड यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। शो ऑल में जाएंगे, शो इन फोल्डर में जाएंगे, इसे मिनिमाइज कर लेंगे और इस जो Printer की सेटअप है इसको हम ड्रैग करके डेस्कटॉप के ऊपर लाएंगे, क्लोज करेंगे। तो ये जो Printer की सेटअप फाइल है वो एक्चुअली एक जिप फाइल है और इसे हम अनजिप कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। राइट क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे, ये फाइल जो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी, नया फोल्डर बन जाएगा डेस्कटॉप में। डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारी सारी फाइल्स है, सारी ड्राइवर्स की फाइल है। तो इसे क्लोज करेंगे। तो हम इसे इंस्टॉल करने वाले मैनुअली। ये बहुत ही सिंपल और रिलायबल तरीका है Windows 7 में Printer इंस्टॉल करने का। तो यहाँ पे स्टार्ट में जाएंगे, कंट्रोल पैनल के ऊपर क्लिक करेंगे, डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स के ऊपर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पे ऊपर टॉप में ऐड Printer मिलेगा। ऐड Printer के ऊपर दो बार क्लिक करेंगे, एक नया ऑप्शन पॉपअप होते ही इसे क्लोज करेंगे। ऐड Printer आ चुका है। ऐड Printer में ऐड लोकल Printer के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे पोर्ट होगा तो पोर्ट में यहाँ पे क्लिक करेंगे और अगर आपको मिलता है dot four underscore zero one या फिर H P printer device dot four H P printer device H P H P port ऐसा कुछ भी मिलता है तो उसे सेलेक्ट करेंगे। ये नहीं मिलता तो आपको क्या सेलेक्ट करना है, U S B, U S B zero zero one, U S B zero zero two, zero zero three, zero zero four, कौन सा भी यू एस बी मिले उसे सेलेक्ट कीजिए और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पर डिस्क को क्लिक करेंगे, ब्राउज को क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप में जाएंगे, हमारे न्यूली क्रिएटेड फोल्डर के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, उसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे एक ही फाइल होगी उसे सेलेक्ट करेंगे, ओपन कर लेंगे, इसे सेलेक्ट करके ओपन कर लेंगे, ओके कर लेंगे। यहाँ पे बहुत सारे प्रिंटर्स हमें मिल जाएंगे, हमें चाहिए ये Printer. स्क्रॉल करके नीचे आने के बाद HP LaserJet 1505n इस Printer को सेलेक्ट करेंगे, हमारे Printer को सेलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। आप कोई भी Printer का नाम दे सकते हैं, मैं जो ये आ रहा है इसी नाम के साथ जाऊंगा। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, कुछ ही सेकंड्स में Printer इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे आप Printer टेस्ट पेज निकालना चाहते हो तो Printer टेस्ट पेज के ऊपर क्लिक करेंगे या फिर फिनिश के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद का स्टेप है हमें चेक करना है हमारा Printer प्रॉपरली इंस्टॉल है या नहीं। उसके लिए स्टार्ट में जाएंगे, कंट्रोल पैनल के ऊपर क्लिक करेंगे, डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे अगर आपको HP LaserJet P1505n ये Printer मिलता है तो आपका Printer प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुका है आपके Windows 7 के PC या फिर laptop में। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।